अयोध्या के राम मंदिर निर्माण प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने को लेकर mithila के लोग परंपरागत तौर से तैयारी कर रहे हैं। कुछ श्रद्धालु दरभंगा से अयोध्या पदयात्रा करते हुए निकल भी पड़े हैं। इधर शुक्रवार को दरभंगा से भगवान राम की अवध नगरी के लिए 501 तरह के सनेस वाला भार भेजा गया। इस सनेस में सोने चांदी के गहनों के अलावा खाने पीने के सामान सहित कई तरह के पकवान और कपड़े रवाना किए गए। दरभंगा के सांसद गोपाल जी ठाकुर और पचाढ़ी मठ के महंत मौनी बाबा सहित हजारों लोगों को भार के साथ रवाना किया गया। ये भार स्वरूप सनेस दरभंगा के मशहूर श्यामा माई मंदिर में पुजारियों की तरफ से पूजा करने के बाद भेजा गया। इस सनेस भार में mithila की परंपरा के हिसाब से बेटी की विदाई में जो सामान दिए जाते हैं वो सभी तो थे ही, साथ ही नए मकान में गृह प्रवेश के दौरान जिन सामानों की जरूरत होती है वो सभी सामान भी भेजे गए। इससे पहले यहाँ महिलाओं ने मंगल गीत गाया। इसके बाद सभी संदेश वाले भार की पूजा श्यामा माई मंदिर में ही की गई और फिर लोगों ने अपने माथे पर भार उठाया। भार को कई गाड़ियों में लादकर पूरा काफिला अयोध्या के लिए रवाना हो गया।
जबरदस्त घर घर में उत्साह है। अभी जो भार 501 हम लोग लेके जा रहे हैं उसमें पूरे mithila, पूरे दरभंगा वासियों का उत्साह का ही परिणाम है। आज हजारों हजार की तादाद में श्यामा परिसर में लोग जुट गए हैं गाजा बाजा के साथ, और श्यामा माई को हम लोग यह प्रसाद चढ़ा करके गहना गुड़िया और चल दिए हैं। रात्रि प्रवास बक्सर में होगा और बक्सर से कल सवेर निकल के और हम लोग पहुंचेंगे अयोध्या धाम में। mithila धाम से अयोध्या धाम का यात्रा पर हम लोग निकल चुके हैं।
22 तारीख तक आपका प्रोग्राम क्या है? 22 तारीख।
जगत जननी जानकी जगदम्बा के लिए जो कपड़ा सामग्री, साड़ी, साया वगैरह, गहना गुड़िया, उनका लाठी सिंदूर, जो एक बेटी को नैहर से घरवास के कार्यक्रम में जाता है वो सारा सामग्री है। और प्रभु श्री राम के चारू भाई के लिए भी कपड़ा लत्ता हम लोग लेकर के जा रहे हैं। और भार सामग्री में जो मखाना प्रमुखता से mithila darbhanga का है वो भार और तमाम चूड़ा दही जो mithila का प्रसिद्ध है भोग भगवान को हम लोग लगाते हैं। चूड़ा दही, लाय मुरलाय, तमाम सामग्री के साथ हम लोग जा रहे हैं।
हम सब अभी दरभंगा से चल दिए हैं। जो एक mithila का और जो अयोध्या का संबंध है किशोरी जी का और राम जी का, उसमें हमारे इस दरभंगा जिला का माननीय सांसद गोपाल जी ठाकुर जी, और भार जो ये विधवत जो है, दही चूड़ा मिठाई तिलकोर तरुआ वस्त्र माने टोकना टोकनी सारे भार लेकर, जो भार क्या देंगे भगवान को, हम सब एक अपना भावना दे रहे हैं किशोरी जी के mithila भूमि से, जो राम जी को ये ले जाके अपना भाव दिखा रहे हैं।
एक संत के लिए, एक महात्मा के लिए कितनी बड़ी खुशी की बात आज के दिन में है, खासकर mithila के उस संतों के लिए। क्या कहना चाहिए?
हाँ देखिए, अभी mithila का तो महामंडलेश्वर भगवान हमको ही बनाए हैं, इसलिए पचारी मठ सदैव 368 स्थान से mithila का वैष्णव का आचार्य गद्य उस पोस्ट पे अभी मैं हूँ। mithila के लिए क्या कहा जाए, इसका तो कोई नहीं। अगर इस दुनिया में अगर कोई भी संबंध है तो जमाई से बड़ा कोई संबंध नहीं माना जाता है। उस जब राम जी का आज मंदिर में स्थापना हो रहा है, इससे बड़ा मिथिलावासी का या संत महात्मा का क्या सौभाग्य होगा, इससे तो बड़ा कोई बात नहीं है।
अयोध्या में 22 जनवरी को राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा होनी है। ऐसे में पूरे देश के साथ साथ दरभंगा में भी लोगों का उत्साह चरम पर है। सीता mithila की राजकुमारी थी तो राम mithila के दामाद हैं और इन्हीं रिश्तों के सम्मान में mithila से अवध के लिए ये भार भेजे गए। दरभंगा से आलोक पुंज की रिपोर्ट।